नमस्कार, सलाम सस्यकाल, मेरा नाम है अबिनों और आप देख रहे हैं टेक्नोट रोविजन आज हम करने जा रहे हैं MIA1 का बैटरी रिव्यू जिसमें हम बात करेंगे कि बैटरी बैकप कितना है पूरे दिन में वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं MIA1 के बैटरी बैकप की तो बैटरी का टेस्ट किया है हमने फुल डे मैंने ऐसे प्राइमरी यूजर फोन को यूज किया है अच्छे से जैसे मैं हाडली यूज करता हूँ और उसके बाद जो मैंने पाया कि बैटरी बैकप काफी डिसेंट है मैं आपके सामने यूजर दिखाने जा रहा हूँ मैंने सारी एप्लिकेशन जो मैं यूज करता हूँ मैंने यूज की है चलते है सेटिंग्स में जाते हैं बैटरी में आप देखिएगा कि 16 आर एगो मैंने फोन को प्लग इन प्लग आउट किया था चार्जर से उसके बाद यूजेज कुछ इस तरीके से हैं और 4 आर अभी भी लेफ्ट 20 परसेंट बैटरी लेफ्ट है बीच में आप मान सकते हैं कि 5 to 6 आर जो continuous phone मैंने यूज नहीं किया है तो अगर आप उसको हटा देते हैं तो 10 आर प्लस 4 आर 4 में से आप 3 मान लीचे 13 आर का backup काफी डिसेंट होता है heavy users के साथ जिसमें मैंने nfs no limits जो 1.5 gb का गेम है काफी heavy गेम है उसको यूज किया है 54 मिनट 33 सेकंड फिर बात करें अगर asfault 8 की तो इसको play किया है 23 मिनट 4 सेकंड और अगर screen के uses पे आते है तो यहां मिल जाता है आपको 4 आर 51 मिनट मतलब screen का और वो भी full brightness पे यूज किया ह है फिर बात करें अगर other applications की तो यहां messenger मिल जाता है 11 मिनट 40 सेकंड यूट्यूब अगर check करें तो यह मिलता है 25 मिनट 27 सेकंड camera काफी use किया काफी सारी pictures क्लिक की है और यहां पर मिल जाता है आपको camera 23 मिनट 47 सेकंड full brightness में मैंने पूरे दिंडिस्प्ले यूज किया है outdoor conditions में full brightness ही चीए होता है और outdoor condition में ही मैं था तो अगर देखें photos photos काफी सारी click की है dual camera के साथ defocus भी किया है तो मतलब काफी decent backup है मैं overall satisfied हो मुझे भी उमीद नहीं थी unboxing के टाइम पर मैंने भी बोला था कि 3080 mh का battery कम शाबित हो चकता है लेकिन ऐसा नहीं है totally depend कर रहा है hardware और software पर काफी अच्छा hardware और software है decent hardware और software होने की व overall अगर बात करूं battery backup की तो battery backup काफी अच्छा है decent है तो दोस्तों अब तक तो समझा गया होगा कि phone का जो battery होता है वो capacity पर डिपेंड नहीं करता है तो अगर वीडियो पसंद आया तो like कर दीजिए share कर दीजिए और कोई query है suggestion यह करना चाहते है discussion तो आप मुझे comment box में लिख सकते हैं और channel को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि मैं रोज लेके आता हूँ आपके लिए ऐसी नई नई वीडियो तो मिलते है next video में तब तक लिए जय हिंद जय भारत